देश दे की राजयां विच मौनसुन दी गती विती काटा तिखाई दे रही है जिस कारण लोकानों गर्मीदा सामना करना पह रही है। पहुतिं ने शुकरे वारते सनी चर्वार नुवि एक हाल रही हालां के उस्तोवाद मौस में जड़ाओ साफ हो जावेगा। पंजाब दे ज्यादा तर जिल्यां विचे पारी मिया जेड़ाओं पैसकता है दुरान ते जह वामा मेने जडियाओं चाल सकते हैं देश्दे की राज्यां विच मौनसुन दी गतिविती काट तिखाई दे रही है जिसकार लोकानों गर्मीदा सामना करना पर रही दोजेपा बढ़ा से उत्तर परदेश भिहार हेमाचल पर्देशंव लिच विच विच चंगी वारश हो रही है हमाचल परदेश भिच बारश नो लेकर औरंज अलट जारी किता गया है इस दिEE नाली बिहार विच वी चंगी वारशे जीडियों । देखकर ने में रही हैं। पंजाब दे कई जिल्यां विच बुद्धिवार नो भी पारी वारिश होई, मौसम के इंदर चंडिकड मताविक बीर वारतों पच्छ में गडबडी कारण पंजाब दे ज्यादा तर जिल्यां विच पारी वारिश हो सकती है, इस दुरान तेज हवामा भी चल सकती है ने, हालांके उस्तवाद मौसमें जिड़ा हो, साफ हो जावेगा, इस दो पहला मुद्धिवार नो सवेरे चारतों, शाम बजे तक लुद्धियाना विच 102 मिलिमेटर बारिश होई, हालांके शेहरी इलाके विच इस दो बांचे रहे, इस तरह पठान कोट विच 12 मिलिमेटर, फतेगर सहे विच 29.5 मिलिमेटर, रोपड विच 3.0 मिलिमेटर बारिश होई, जाथ के खोर जिल्यां विच मौसमें जिड़ा हो, साफ रहा, जब वीरवार तो पच्छमी गड़ बड़ी कारन पंजाब दे, ज्यादा तर जिल्यां विच पारी मियां जिड़ा हो, पैसा कद दुरान तेज हवामा मेने जडियां चाल सकते हैं, देश दे की राजयां विच मौनसुन दी गतिविती काटा तिखाई दे रही है, जिस कारन लोग कानू गर्मी दा सामना करना पे रही, दोजेपासे उत्तर परदेश, बिहार, हिमाचल परदेश विच भी चंगी बारिश हो सकते हैं, इस दुरान तेज हवामा भी चल सकते हैं, शुकर वारते सनी चरवार नू भी एक हाल रहेगा, हालांकि उस तो बाद मौस में जड़ा हो साफ हो जावेगा, इस तो पहला बुद्ध वार नू सवेरे चारतों, शाम बजे तक लुदी आना वीच इक सो दो मिलिम मिलिमीटर भारिश होई, हालांकि शेहरी इता हो बन इता हो बारा मिलिमेटर, फतें गडसहे उस उन्तार्ट. 5 मिलिमिटर, रोपड भी 3.0 मिलिमेटर भारिश, कड़ किती है, जाता के ओर जील्या वीच मौस में जड़ा हो, साफ हा, जब वि फश्वेड गडबडर, पंज आप दे ज्यादा तर्जिल्या में पारी में यह जड़ाओं पैसकता इस दुरान ते जह वामा में ने जड़ियाओं चल सकते हैं